हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल academy anywhere में। तो हम लोग ancient history प्राचीन इतिहास का पार्ट वाइज हम लोग ancient history को कवर कर रहे हैं। हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट कवर किया है, जो भारतीय इतिहास के स्रोत हैं उसको हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से कवर कर चुके हैं। Thirty question, thirty five question उसमें हम लोग किए हैं। तो पार्ट वाइज हम लोग ये सीरीज जो शुरू किए हुए हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी पेपर होता है जिसमें जीएस का सेक्शन हिस्ट्री होती है उसमें एंशिएंट से ज़रूर क्वेश्चन आते हैं। तो इसलिए हम लोग पार्ट वाइज डिस्कस करेंगे कहाँ से क्वेश्चन आएगा। सब जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पार्ट वाइज मैं पूरा कवर कराऊंगा, पूरा जो प्राचीन इतिहास है उसको मैं कवर करवाऊंगा। ये Part 2 है। इस पार्ट में हम लोग जो हड़प्पा और सिंधु सभ्यता है उन उसको हम लोग डिस्कस करेंगे और ये Part 2 है और Part 1 हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। तो इस पार्ट, Part 2 में, Part 2 में हम लोग डिस्कस करेंगे हड़प्पा और सिंधु सभ्यता के बारे में with the help of multiple choice question से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप तक, अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और हाँ, अगर आप वीडियो देखते हैं तो उस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि अगर लाइक आप करते हैं तो हम लोग को मोटिवेशन मिलती है और हम लोग और अच्छे अच्छे वीडियो बनाएंगे आपके लिए। तो आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है इस पे हम लोग अभी छोटे-छोटे क्वेश्चन कराएंगे, छोटे मतलब, अ, कम क्वेश्चन कराने वाले हैं, तीस-तीस क्वेश्चन करवाने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे तो थोड़ा बोरिंग हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो थर्टी क्वेश्चन हम लोग करवाएंगे इसमें, और ये थर्टी क्वेश्चन कहीं आपको बुक में प्रॉपर ये मिलने वाले नहीं है, क्योंकि कई सारे सोर्स को यूज करके ये बनाया गया है। और भी इसको हम कवर करने, एंशिएंट हम लोग पूरा कवर करेंगे और जो, अम, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है उसी पे बेस्ड करेंगे। और अगर आप लोगों को इसकी PDF अगर चाहिए, अच्छा रिस्पांस रहा तो इसकी PDF आप लोगों को हमारे Telegram चैनल से आप लोगों को मिल जाएगी, जिसका Telegram, अपने चैनल का Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग देखिए और वहाँ से आप लोग को PDF मिल जाएगी अगर आप लोग चाहेंगे तो। तो आज हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, सैंधव सभ्यता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किसने दी थी? तो ऑप्शन है Charles Masson, Dayaram Sahni, John Marshall और कनिंघम। तो जो सन-, सैंधव सभ्यता है उसकी जानकारी सर्वप्रथम सबसे पहले चार्ल्स मैसन ने दी थी। तो इसका करेक्ट आंसर ए है। अगर आप लोग चाहें तो इसको आप लोग, अ, पॉज कर करके आप लोग खुद ही इस पे आप, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, और जो भी आपके नंबर आते हैं आप लोग, अ, कमेंट, कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि कितने नंबर आए हैं। तो इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और हम एंशिएंट का ये पा-, पार्ट जो है हिन-, अ, हड़प्पा और सिंधु सभ्यता, इस ये हमारा कवर भी होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के किस नगर की सर्वप्रथम खुदाई की गई थी? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, ऑप्शन देख लेते हैं, मोहनजोदड़ो, लोथल, रोपड़ और हड़प्पा। तो क्वेश्चन क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के किस नगर की सर्वप्रथम खुदाई की गई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी, हड़प्पा।
तीसरा क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता मूलतः संबंधित है। ऑप्शन है कांस्य युग से, ताम्र युग से, लौह युग से और पाषाण युग से। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता जो संबंधित है वो कांस्य युग से ही संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ए। चौथा है, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है और बार बार ये पूछा जाता है, इसलिए हम मैं इसको यहाँ पे लेके आया हूँ। तो इसका ऑप्शन है हड़प्पा, पंजाब, मोहनजोदड़ो और सिंध। तो क्वेश्चन है कि भारत में जो खोजा गया सबसे पुराना शहर था वो कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, भारत में जो सबसे पहले खोजा गया था शहर सबसे पुराना वो हड़प्पा ही था। और पांचवा क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये ये क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है रावी नदी, सिंधु नदी, चेनाब नदी और सतलज सतलज नदी। तो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, रावी। हड़प्पा नदी जो, हड़प्पा जो है, हड़प्पा जो खोजा गया था शहर वो रावी नदी के किनारे पे था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन सिक्स है, सिंध का नखलिस्तान या बग हड़प्पा के किस पुरास्थल को कहा जाता है? तो ऑप्शन है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कलिबग्गा और लोथल। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, मोहनजोदड़ो। सातवां है, सैंधव सभ्यता के बाद किस सैंधव सभ्यता के बाद किस संख्या के गुणा गुणक थे? तो इसका किस संख्या के गुणक थे सैंधव सभ्यता के बाद? तो ऑप्शन है पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह। तो इसका जो करेक्ट आंसर है सातवां का वो है बी, सोलह। आठवां है, सिंधु सभ्यता के लोगों के लिए डील वाला बैल था। ऑप्शन देसी पशु, विदेशी पशु, पवित्र पशु और बलि पशु। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये ये भी पूछा जा चुका है। और ये जो आपके जो भी कमिंग पेपर हैं, जो भी पेपर आने वाले हैं जिसमें हिस्ट्री का सेक्शन है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंशिएंट मैं पूरा कवर कराने वाला हूँ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से, बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के पास हो जाएंगे। उसके बाद हम जब रिवीजन करेंगे तो और भी मैं क्वेश्चन लेके आऊँगा। अगर आप लोग चाहेंगे तो इसकी एक्सप्लेनेशन भी होगी, मतलब इसकी थ्योरी थ्योरी पोर्शन भी हम लोग कवर करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा आठवां का वो होगा सी, पवित्र पशु। नौवां क्वेश्चन देखते हैं आज का, सिंधु संस्कृति की से संबंधित स्थल मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन रावी नदी, सतलज नदी, सिंधु नदी, चेनाब नदी। तो ये अगर आप इसको पॉज करके देखते हैं और खुद पहले कर लेते हैं तो आप लोग की प्रैक्टिस भी होने वाली है। और जब ये वीडियो आप लोग देखेंगे तो अपना नंबर जो है कमेंट सेक्शन में लिख करेंगे तो आप लोग की प्रैक्टिस भी हो जाएगी और हम लोग पूरा एंशिएंट को कवर भी करेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है नवा का वो है डी, चेनाब नदी। चेनाब, यहाँ सी नहीं डी होगा, चेनाब नदी।
सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नौवें का C option D option, sorry यहाँ पे सी लिखा है, यहाँ पे डी होगा, डी ऑप्शन सही है, चेनाब नदी। दसवां है, पक्की मिट्टी के बने हल का एक प्रतिरूप प्राप्त हुआ है। तो ऑप्शन है बनावली, कालीबंगा, राखीगढ़ी और रंगपुर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, बनावली। ग्यारहवां क्वेश्चन देखेंगे, हड़प्पाई लिपि में और सूचकों की संख्या लगभग कितनी है? तो ऑप्शन है three fifty, four hundred, two eighty और वन हंड्रेड। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, थ्री फिफ्टी। जो हड़प्पाई लिपि में और सूचकांक जो थे उनकी संख्या साढ़े तीन सौ थी, तीन सौ पचास, थ्री फिफ्टी। बारहवां है, हड़प्पा काल में मुहर की सर्वाधिक प्रचलित था। ऑप्शन है वर्गाकार, आयताकार, बेलन और वृत्ताकार। तो ऑप्शन इसका करेक्ट होगा आयताकार। जो हड़प्पा काल में जो मुहर बनी थी तो उसका आकार पूछ रहा है कैसा था, तो वो आयताकार था। ये क्वेश्चन भी आ सकता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी है। तो बी इसका करेक्ट आंसर सही है, आयताकार। बारहवें का बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, जुते हुए खेत, जो खेत जुते हुए थे का साक्ष्य सबसे पहले कहाँ मिला था? तो ऑप्शन है कालीबंगा, मोहनजोदड़ो, लोथल और रोपड़। तो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए। ए में ही जो जोते हुए खेत थे उसका साक्ष्य मिला था। ए मतलब कालीबंगा में ही जोते हुए जो खेत थे उनका साक्ष्य मिला था। नेक्स्ट देखेंगे कि सिंधु घाटी के लोग विश्वास रखते थे, किसमें रखते थे? ऑप्शन है आत्मा और ब्रह्मा में, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में और मातृशक्ति में। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में कैसे भी पूछे जा सकते हैं। ये थर्टी क्वेश्चन है इस सीरीज में, इस Part 2 में, और इससे इस थर्टी क्वेश्चन से हंड्रेड क्वेश्चन तक भी बन सकते हैं इनडायरेक्ट और डायरेक्ट में। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको अच्छे से करिएगा। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम लोग पूरा सीरीज इसकी कवर मैं कराऊंगा। तो चौदहवां क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी के लोग विश्वास रखते थे, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी, मातृशक्ति में, मातृशक्ति में ही सिंधु घाटी के लोग विश्वास रखते थे। तो 14 का ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता प्रायः किस आकार की थी? ऑप्शन है त्रिभुजाकार, आयताकार, वर्गाकार और वृत्ताकार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा त्रिभुजाकार। तो एक क्वेश्चन हम लोगों ने आकार से और डिस्कस किया था कि जो मुहर थी वो कैसी थी, तो मुहर आयताकार थी, लेकिन जो सभ्यता प्रायः किस आकार, जो सभ्यता थी बनावट थी वो कैसा थी, कैसी थी, तो वो त्रिभुजा, त्रिभुजाकार थी, लेकिन जो मुहर थी वो आयताकार थी। इसका करेक्ट आंसर ए हो गया। सोलह का है, हड़प्पा सभ्यता समकालीन सभ्यता नहीं है। किसके समकालीन नहीं है? ऑप्शन मेसोपोटामिया की और सुमेरियन के, मिस्र के और चीन के। तो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी, चीन के समकालीन नहीं थी।
नेक्स्ट देखेंगे, हड़प्पा सभ्यता के लोग किसका उत्पादन नहीं करते थे? ये ऑप्शन, ये जो क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन है रागी, सरसों, गेहूँ, धान। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है ए, हड़प्पा सभ्यता के लोग रागी का उत्पादन नहीं करते थे, बाकी गेहूँ, धान और सरसों के करते थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंसर ए, ए हड़प्पा सभ्यता के लोग रागी का उत्पादन नहीं करते थे। अठारह है, हड़प्पा सभ्यता के लोग किस प्रकार के व्यापार में संलग्न थे? मतलब हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे किस प्रकार का व्यापार मैक्सिमम लोग करते थे? ऑप्शन है आंतरिक व्यापार, बाह्य व्यापार, दोनों या केवल आंतरिक व्यापार। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी, दोनों। मतलब ये आंतरिक व्यापार और बाह्य व्यापार दोनों करते थे। जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के व्यापार को करते थे। और हड़प्पा उन्नीस क्वेश्चन है, उन्नीसवां, हड़प्पा काल में विनिमय का संसाधन कौन सा था? ऑप्शन मुद्रा प्रणाली, आदान प्रदान, दोनों या कोई नहीं। तो ये आपने पेपर जो पुराने पेपर हुए हैं उसमें आप लोगों ने ये क्वेश्चन को जरूर देखा होगा। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस का वो होगा बी, आदान प्रदान करते थे। इसका करेक्ट आंसर है बी। तो हड़प्पा काल विनिमय हड़प्पा काल में जो विनिमय का संसाधन था वो था आदान प्रदान। कोई किसी के पास कोई उपज हो रही, कोई फसल हो रही हो तो वो दे के दूसरी फसल लेके, जैसे आलू हुआ, किसी के, किसी के पास धान हुआ, किसी के पास सरसों हुआ, तो धान एक दूसरे, धान उसको दे दिया पहले को, और पहले वाले ने दूसरे को सरसों दे दिया। तो इस प्रकार आदान प्रदान लोग एक दूसरे से करते थे। ये उनके विनिमय का साधन था। बीस बीसवां क्वेश्चन है, मनका निर्माण उद्योग के लिए कौन सा स्थल प्रसिद्ध है? ऑप्शन चंदहुड़ो, मनावली, कालीबंगा, मोहनजोदड़ो। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, चंदहुड़ो। मनका निर्माण का उद्योग, उद्योग के लिए जो चंदहुड़ो था वो स्थल प्रसिद्ध था। इक्कीसवां क्वेश्चन देखेंगे, किस स्थल से जल संग्रह की व्यवस्था पाई गई है? ऑप्शन है बनावली, लोथल, सुरकोटड़ा, धौलावीरा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी। एक मिनट, हाँ, इक्कीसवें का जो आंसर है वो है डी करेक्ट है। जो जल संग्रह की व्यवस्था पाई गई थी वो धौलावीरा में पाई गई थी, तो इक्कीसवां करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, कौन सा स्थल तीन भागों में विभक्त था? धौलावीरा, लोथल, हड़प्पा और गनेरी वाला। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बाईसवां का ए, धौलावीरा। तो धौलावीरा जो था जो तीन भागों में विभक्त था। तेईसवां है, धौलावीरा का शाब्दिक अर्थ क्या है? धौलावीरा जो था इसका तीन भागों, धौलावीरा जो तीन भागों में विभक्त एक स्थल था और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है, क्या है धौलावीरा का? ऑप्शन ए है काले रंग की चूड़ियाँ, सफ़ेद रंग का कुआं और ए और बी दोनों या डी कोई नहीं। तो तेईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। बी इसका आंसर सही है। तो धौलावीरा का जो शाब्दिक शाब्दिक अर्थ है उसका मतलब है सफ़ेद रंग का कुआं। चौबीसवां देखेंगे, मलवड़ नामक स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ताप्ती, सिंधु, रावी और हिंडन। तो चौबीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ए, ताप्ती। मलवड़ नामक स्थल ताप्ती नदी पर, ताप्ती नदी के किनारे ही था। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे जो मलवड़ जैसे सबके माइंड में नहीं रहता है तो मलवड़ पे क्वेश्चन बन सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, ताप्ती नदी के किनारे जो मलवड़ नामक स्थल है वो ताप्ती नदी के किनारे ही है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सर्वप्रथम अभिलेखी साक्ष्य प्राप्त हुए थे, तो ये कहाँ पे हुए थे? ऑप्शन है धौलावीरा, मोहनजोदड़ो, आलमगीरपुर और हड़प्पा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है धौलावीरा। तो देख लीजिए धौलावीरा कितना इंपॉर्टेंट है, इससे तीन चार क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, तो धौलावीरा से क्वेश्चन आता है, इसलिए मैंने इसको अरेंज करके यहाँ पे लिखा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पच्चीसवां का, वो हो जाएगा ए। छब्बीस है, सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? ऑप्शन मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल और कोई नहीं। तो 26 का जो आंसर है वो है ए, सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल जो है वो है मोहनजोदड़ो। सात सत्ताईसवां देखेंगे, मोहनजोदड़ो की खुदाई किसके नेतृत्व में की गई थी? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आप लोग इसको कर भी लेंगे अच्छे से। दयाराम साहनी, रखालदास बनर्जी, बीबी लाल और एस आर राव। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये सी और डी तो है ही नहीं, दयाराम साहनी और रखालदास बनर्जी दोनों नाम देता है जिसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो 26 का जो है, 27 का जो आंसर है वो है बी, रखालदास बनर्जी जो है मोहनजोदड़ो की खुदाई के, के नेतृत्व में, ये रखालदास बनर्जी जो हैं इन्हीं के नेतृत्व में मोहनजोदड़ो की खुदाई की गई थी। अट्ठाईस क्वेश्चन देखेंगे, कालीबंगा किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में, उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में और कोई नहीं, इसमें से डी ऑप्शन है कोई नहीं। तो अट्ठाईसवां का जो करेक्ट आंसर है वो है सी, राजस्थान। तो कालीबंगा जो है वो राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है उनतीस नंबर क्वेश्चन, रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन हिंडन, रावी, सतलज और भोगवा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी, रोपड़ जो है सतलज नदी के किनारे पे बसा हुआ है, स्थित है। आज़ादी के बाद किस राज्य में सबसे ज़्यादा सैंधव सभ्यता के स्थलों की खुदाई की गई थी? ये तो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूछ रहा है कि जब आज़ादी आज़ादी के बाद सबसे अधिक सैंधव सभ्यता के स्थलों की खुदाई सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुई थी? गुजरात में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में और महाराष्ट्र में। तो इसका बी ऑप्शन तो होगा नहीं, महाराष्ट्र भी नहीं होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, गुजरात में ही आज़ादी के बाद सबसे अधिक सैंधव सभ्यता के स्थलों की खुदाई की गई थी। तो ये हमारे, ये पार्ट हमारा जो सेकंड था प्राचीन इतिहास का, ये पार्ट सेकंड था। इसमें हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड जो हड़प्पा और सिंधु सभ्यता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस किए हैं और इसकी PDF आप लोगों को मैं प्रोवाइड करूंगा। आप मेरे Telegram चैनल पे जाके ऐड हो जाइए और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और अगर प्लीज़ अगर आप तक अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि अगर आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तभी हम लोगों को मोटिवेशन मिलती है कि अच्छे अच्छे वीडियो आपको लेके आएँ। और एक बात और, अगर आप वीडियो इसको देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा। और थोड़ी सी भी अगर आपकी हेल्प इससे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। So thank you, thank you for watching and keep learning.